गुद मॉर्णिंग, क्लास 2, इंग्लिश 1, पेज नमबर 54, चप्टर नमबर 12, अडवर्ब्स तो तुड़े वी लार्न अबाउट अडवर्ब्स, आट परस्ट यू आप तो नो वाट इस अडवर्ब, आमा दे पोथे में जानते हावे अडवर्ब टाक की एडवर्ब टेल्स आस मोर अबाउट अवर्ब, जाकोन भार्ब स्रमन धे, कोनो कीछू बाला हावे, जाकोन भार्ब टी के डेस्क्राइब करवे जैवर्टी, शैवर्टी के आमरा बोलबो, एडवर्ब, उके? In this sentence, see, how is the dog barking? The dog is barking loudly. So, एखाने बोल्षे कुकुट्टी की भावे जितकार कोच्छे? कुकुट्टी जोरे जितकार कोच्छे. The dog is barking loudly. ताले, की भावे उत्तोर्टा आमरा जैवर्ट दिये पेलाम? की भावे जितकार कोच्छे? loudly जितकार कोच्छे. ताले, एई loudly होलो एखाने एडवर्ब. जाकोन आमरा कोनो कीछूर भार्बेर भार्ब के question कोड़े जाकोन आमरा जैवर्ट दिये पाबो? की भावे कोच्छे एई उत्त्त आम्रा जही वर्ट दे पाबो शही वर्ट टीके आम्रा बोल्बो adverbs कुकुट्टी की भावे चितकार कोच्छे? जोरे चितकार कोच्छे तहले जोरे टा एखाने होलो, loudly एखाने होलो adverbs In these sentences, how is the caterpillar crawling? The caterpillar is crawling slowly, so here slowly is adverb The words like loudly, softly, quickly, slowly tell us how an action is done तहले काच टा की भावे होच्छे? एई words गुली दारा, एई शब्दो गुली दारा आम्र एटा इटा इबुस्ते पाच्छे जो कोणो काच की भावे होच्छे? softly होच्छे, loudly होच्छे, slowly होच्छे, quickly होच्छे तो यह वर्स गुली दिये आमरा शेटा बुस्ते बच्छी and these words are called adverbs तो यह वर्स गुली की आमरा adverbs बोल सी and adverb tells us more about a verb okay thank you